Hi everyone, welcome back to SS Chemistry. और आज हम carbon and its compound chapters से रिलेटेड एक और नए वीडियो को आज हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। जैसा कि आप लोग देख रहे होंगे, आपको दिखाई पड़ रहा होगा क्या, IUPAC nomenclature of organic compound, ठीक है। जस्ट इसके प्रीवियस वीडियो में आप लोग देखे थे, रूल्स देखे थे, ठीक है, और फंक्शनल ग्रुप के बारे में आप लोग जानकारी लिए थे, ठीक है। तो फंक्शनल ग्रुप के बारे में आप लोग ऑलरेडी जान चुके हैं, ठीक है, कि कौन-कौन से फंक्शनल ग्रुप होते हैं, उसका सफिक्स क्या होता है, राइट। और उसका प्रीफिक्स यूज़ नहीं था, इस वजह से उसका प्रीफिक्स जहाँ पे रहेगा यूज़ रहेगा। कुछ ग्रुप ऐसे हैं जिसका प्रीफिक्स ही यूज़ करते हैं हम लोग IUPAC नोमेनक्लेचर में ज़्यादातर, तो उसके प्रीफिक्स के बारे में आपको वहाँ पे बताया जाएगा, ठीक है। तो प्रॉपरली वे में इस वीडियो में हम लोग डिस्कस जाने वाले हैं क्या कि कौन-कौन से फंक्शनल ग्रुप किस प्रकार से आएगा और उसका नोमेनक्लेचर हम लोग कैसे करेंगे, ठीक है। तो जैसा कि मैं प्रीवियस वीडियो में भी ये बात बता चुका हूँ कि एक बार बेसिक रूल आपको याद रखना पड़ेगा, वो एक बार फिर से रिकॉल कर देना चाहूँगा, है ना। तो सबसे पहला बेसिक रूल क्या था, सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, एक सिलेक्ट करेंगे लंबे चैन को, एक सीरीज़ को सिलेक्ट करेंगे, कार्बन के सीरीज़ को, है ना, उसको हम मेन चैन मानेंगे, है ना। और चैन जो होगा वो क्या हो जाएगा, उसका दो एंड पॉइंट होगा, लेफ्ट और राइट, ठीक है। अब उसको हम लोग क्या करेंगे, मेन चैन तो हम लोग सेलेक्ट कर लिए, पेरेंट चैन भी उसको बोलते हैं, ठीक है। अब उसमें जो कार्बन है उसको हम लोग नंबरिंग प्रोवाइड करेंगे, है ना। यदि कुछ नहीं है तो, तो नंबरिंग सिंपली हम लोग दोनों साइड में से किसी एक साइड से कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जब हमें वहाँ पे फंक्शनल ग्रुप आ जाए या फिर कोई ब्रांचेज आ जाए, है ना, तो वहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, नंबरिंग उसको मिनिमम पोजीशन पे रखते हुए करेंगे, है ना। यदि मान लिया जाए फंक्शनल ग्रुप है तो फंक्शनल ग्रुप का पोजीशन मिनिमाइज करेंगे, यदि ब्रांच है तो ब्रांच का पोजीशन मिनिमाइज करते हुए हम लोग नंबरिंग करेंगे, ठीक है। लेकिन दोनों आ जाए, तो फंक्शनल ग्रुप भी और ब्रांच भी, तो उसमें हम लोग सीनियरिटी देखेंगे कि कौन सा सीनियर ज़्यादा होगा, मतलब किसकी वैल्यूएशन ज़्यादा होगी, है, प्रायोरिटी किसका ज़्यादा होगा। तो जिसकी प्रायोरिटी ज़्यादा होगी हम लोग नंबरिंग उसके अकॉर्डिंग करेंगे, क्लियर। तो उसमें जो है ये ब्रांच के अकॉर्डिंग जो फंक्शनल ग्रुप का जो प्रायोरिटी है वो हमेशा ज़्यादा होता है, ठीक है। तो वो सब देखने वाले हैं, है ना। और कुछ ऐसे भी ग्रुप्स देखेंगे, मतलब जो शायद टेंथ NCERT के अकॉर्डिंग ना भी मिले, लेकिन कुछ देख लेंगे हल्का फुल्का आगे एक्स्ट्रा, है ना, ठीक है। तो हम बढ़ते हैं आगे, तो देखिएगा कुछ ज़्यादा फंक्शनल ग्रुप है नहीं, मतलब जितना काम चल सके उतना ही बताया गया। बाकी तो हम ऑलरेडी पहले से भी बोलते आ रहे हैं कि कॉम्पिटिटिव पॉइंट ऑफ व्यू से अभी हम इस वीडियो को हम नहीं बना रहे हैं। कारण क्या है कि अभी कुछ लोगों को डिमांड था, कुछ स्टूडेंट का कहना था कि सर आप यूट्यूब पे डाल दीजिए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, तो हम बोले ठीक है चलो। तो ये IUPAC nomenclature of organic compounds rules बता चुके थे। सबसे पहले पेरेंट चैन को सिलेक्ट करेंगे, उसमें कार्बन होगा, उसको नंबरिंग प्रोवाइड करेंगे। उस यदि फंक्शनल ग्रुप होगा तो हम उस फंक्शनल ग्रुप के पोजीशन को मिनिमाइज़ करेंगे। दूसरी बात है कि हम उसको क्या करेंगे, फिर डैश का यूज़ करेंगे न्यूमेरिकल और अल्फ़ाबेट के बीच में, और कॉमा का यूज़ करेंगे न्यूमेरिकल न्यूमेरिकल के बीच में, ठीक है। उसके अकॉर्डिंग अब फिर स्ट्रक्चर्स हम लोग देखे थे। सबसे पहले हम लोग किसका नाम लिखते हैं, तो लिखते हैं ब्रांच का नाम, ठीक है। ब्रांच में भी वेराइटी होता है, बहुत सारे टाइप का ब्रांच होते हैं। तो यदि इस कं-, यह कंडीशन अवेलेबल हो जाए कि ब्रांच बहुत एक से ज़्यादा टाइप का हो, तो उसमें हम क्या देखेंगे, अल्फ़ाबेट को देखेंगे, है ना। अल्फ़ाबेट के अकॉर्डिंग हम लोग क्या करेंगे, उसमें काम करेंगे, ठीक है। उसके अकॉर्डिंग उसके बाद फिर से क्या है कि जब अल्फ़ाबेट हम लोग देखेंगे और उसके बाद रूट वर्ड को लाएँगे, उसके बाद, अ, सफिक्स लाएँगे, carbon to carbon single, double और ट्रिपल, और लास्ट में हम लोग लाएँगे फंक्शनल ग्रुप को। मतलब स्ट्रक्चर लगभग सेम वही होने वाला है जो प्रीवियस वीडियो में था, ठीक है। अब उसको हम लोग यूज़ करेंगे, क्लियर। तो देखिएगा इसमें जो है सबसे पहला अल्कोहल को लेते हैं, ठीक है। अल्कोहल बोले तो कहने का मतलब है, बहुत सारे लोगों के माइंड में अल्कोहल आ गया होगा, है ना, वाइन वगैरह। हाँ, रियली में वाइन ही है, तो हम लोग देखेंगे। और ये टेंथ क्लास के NCERT बुक में तो ये वाइन के बारे में बताया गया है, सिंथेसाइज कैसे किया जाता है, उसको कैसे बनाया जाता है, ठीक है। और उसी मेथड को लगभग यूज़ करते हैं अभी के डेट में। तो बिहार में तो बैन है, फिर भी लोग क्या करते हैं, मतलब खुद से बना लेते हैं। तो वो कौन सा प्रोसेस यूज़ करते हैं, वही प्रोसेस जो आपको पढ़ने के लिए दिया गया है, ठीक है। हाँ, ये अलग बात है कि उसमें रॉ मटेरियल जो यूज़ करते हैं, यूज़ किया गया है वो अलग है, और लोग जो यूज़ करते हैं वो अलग है, ठीक है। यही कारण है कि कभी-कभी जो होता है वो मतलब, आ, कुछ बनने का कुछ बन जाता है कुछ, हालाँकि वो अल्कोहल ही बनता है लेकिन कोई दूसरा अल्कोहल बन जाता है तो वो हमारे लिए क्या होता है, बहुत ज़्यादा डेंजरस हो जाता है, ठीक है। तो उस कंडीशन में हम लोग सुने होंगे कि जहरीली शराब से इतने लोगों की मौत हो गई, है ना। तो वो जहरीली शराब एक्चुअली में होता क्या है कि कंपोजिशन वो चेंज हो जाता है अल्कोहल का, उस कंडीशन में वो हमारे लिए क्या होता है, बहुत ज़्यादा डिफेक्टिव होता है, इस कारण से वो डेथ हो जाता है, है ना। तो देखिएगा, चलिए खैर कोई बात नहीं, आगे बढ़ते हैं, उसके बारे में डिटेल और आगे भी पढ़ना है। तो अल्कोहल, जब हम थि-, उसके अल्कोहल पे आएँगे ना, तो क्लियरली उसमें बहुत ज़्यादा डिस्कस करने वाले हैं, है ना। अल्कोहल और कार्बोक्सिलिक एसिड दो में दो कंपाउंड का सिंथेसाइज पढ़ना है और उसका प्रॉपर्टीज और उसका केमिकल प्रॉपर्टीज और फिजिकल प्रॉपर्टीज, ठीक है। तो उसमें बहुत सारे टाइप के कॉन्सेप्ट आएंगे, है ना। तो देखिए अल्कोहल है, अब अल्कोहल क्या हो जाएगा, ये जो होता है एल्केन। अब एल्केन में से हम लोग क्या करेंगे पता है, एल्केन जो होता है वो उसमें से हम लोग क्या करेंगे, ई को हटा देंगे। एल्केन जो है बर्ड है उसमें ये लास्ट वाला ई को हटा देंगे। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, ऑल को ऐड कर देंगे तो बन जाएगा एल्केनॉल। क्या बन जाएगा, एल्केनॉल। क्लियर। अब एल्केनॉल जो बनेगा तो उसमें क्या हो जाएगा ना, C N H two N plus two. अब इसमें से क्या हो जाएगा, ये एक एच को हटाएंगे और एक एच को हटाने के बाद क्या हो जाएगा, ये आपका और ये आ जाएगा ओ एच ऐड होगा, एच के जगह पे ऐड होगा ओ एच, ठीक है। तो इस तरीके से, एक मिनट रुकिएगा, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, एक एच को हटाएंगे और उसके जगह पे ओ एच को ला देंगे, तो यहाँ पर जो two H two N plus two है वो क्या हो जाएगा, हट करके क्या हो जाएगा, ओ एच में आ जाएगा। क्लियर है। चलिए उसके बाद क्या है, अब इसमें है ये क्या है, तो इसका जो फार्मूला हो गया ना अल्कोहल का, वो क्या हो जाएगा, C N H two N plus one O H, ठीक है। ओ एच अलग से आगे ऐड हो गया। एग्जाम्पल इसको देखेंगे तो क्या हो जाएगा, एल्केन। देखिए अब इसको ऐड, ये ब्रेक करेंगे पार्ट बाय पार्ट में। ए एल के एल्क हम ऑलरेडी बता चुके हैं, रूट वर्ड। ए एन किसके लिए, सिंगल बॉन्ड, सिंगल बॉन्ड के लिए है। ऑल किसके लिए, ओ एच के लिए है, ठीक है। तो इस तरीके से बनता है एल्केनॉल, ठीक है। उसके बाद ये टोटल मिला करके क्या बन गया, एल्केनॉल बन गया। उसके बाद हम लोग देखेंगे क्या example, N is equal to one. अब ये फार्मूला दिया गया है अल्कोहल का, अब n is equal to one दिया गया है, ठीक है। तो n is equal to one है तो इसमें क्या करेंगे कि n is equal to one में हम लोग क्या ले लेते हैं, calculative C one H two one plus one O H, ठीक है। तो इसका क्या हो जाएगा, एक के लिए कार्बन एक है तो रूट वर्ड मेथ, क्लियर। उसके बाद सिंगल बॉन्ड है तो क्या हो जाएगा, ए एन हो जाएगा। उसके बाद ओ एच है तो ऑल हो गया। अब ये तीनों को ऐड कर दीजिएगा तो बन जाएगा क्या, मेथेनॉल। क्या बन जाएगा, मेथेनॉल।
उसी प्रकार से n is equal to two लेंगे, ठीक है, तो C two H two into two plus one O H हो जाएगा। क्लियर? तो दो कार्बन आया तो दो कार्बन के लिए रूट वर्ड क्या हो जाएगा, एथ हो जाएगा। क्लियर है? ए एन और प्लस क्या हो जाएगा, ऑल हो जाएगा, तो ये बन जाएगा एथेनॉल। क्या बन जाएगा, एथेनॉल। क्लियर है? अब हम लोग देखेंगे क्या, ये तो हो गया अल्कोहल। इसी प्रकार से कई ऐसे हैं, है ना। और यदि मान लीजिए और भी ज़्यादा सिंप्लीफाई, मतलब और भी ज़्यादा ब्रांच वगैरह लेंगे तो हम लोग स्ट्रक्चर वगैरह का यूज़ करेंगे, ठीक है। इसके बाद मैं बताऊंगा। उसके बाद आ जाता है एल्डिहाइड। एल्डिहाइड में क्या है, अब देखिएगा इसका जो है एल्केन, और इसमें से ई को हटाएंगे और क्या करेंगे, अल को जोड़ देंगे, ठीक है। इसका सफिक्स क्या था, अल था एल्डिहाइड का, याद कीजिएगा पिछले वीडियो में बताया गया है, है ना। तो एल के नल हो जाएगा, है ना। उसके बाद ये C N H two N plus two, अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये आपका एक एच को हटा करके और क्या करेंगे, सी एच एल को ऐड कर देंगे, सॉरी सी एच ओ यहाँ पे आएगा, सी एच ओ को ऐड कर देंगे, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, C N H two N plus one C H O. C H O क्या है, एल्डिहाइड ग्रुप है, है ना। अब ये क्या कह रहा है, तो यहाँ पर देखेंगे क्या कि इसमें C N H two N plus O H है, सॉरी यहाँ पर गलत हो गया इस, अच्छा इसको हम, अ, क्लियर कर देते हैं। एल के नॉल, ये आपका थोड़ा सा इसमें एल के नल हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर N is equal to zero, तो ये हो जाएगा मेथ और ये हो जाएगा अल और ये हो जाएगा आपका N is equal to two, तो क्या N is equal to one हो जाएगा, तो यहाँ पर ये हो जाएगा और यहाँ पर दो कार्बन हो जाएगा, तो यहाँ पर आपका एथेनॉल हो जाएगा। अब यहाँ पर थोड़ा सा देखिएगा, थोड़ा सा मिस्टेक है, है ना, थोड़ा सा कॉपी करने में मतलब ऐसा हो गया होगा, फिर उसको ये नहीं हो पाया होगा, ठीक है। देखिएगा अब यहाँ से क्या है ना कि यहाँ से ये अल नहीं होगा बल्कि सी एच ओ होगा, ठीक है, सी एच ओ होगा। क्लियर है? तो हम लोग जो देखेंगे वो क्या हो जाएगा, सी एच ओ। अब ये क्या है ना, एल के नॉल, ये नहीं होगा अल होगा, ठीक है, अल हो जाएगा एल के नल। अब ये सी एच ओ होगा, ये नहीं सी एच ओ यहाँ पे लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे देखिएगा इसको, हम्म, ये जो है, ठीक है, सी एच ओ यहाँ पर लिख दीजिए और यहाँ पर अल हो जाएगा, ठीक है, तो ये हो जाएगा एल के नल। अब देखिएगा यहाँ पर सी जीरो आ गया, N is equal to zero ले लिए। अब कहिएगा सर यहाँ जीरो क्यों लिए, तो ऑलरेडी हम पहले भी बता चुके हैं ना कि ये कार्बन कंटेनिंग फंक्शनल ग्रुप है, यानी ऑलरेडी एक कार्बन है, तो यहाँ जीरो भी लेंगे तो एक कार्बन तो बचेगा ही। तो यहाँ पर टोटल मिला करके कितना कार्बन हो जाएगा, यहाँ पर तो कार्बन जीरो हो गया, बाकी बचा ये हाइड्रोजन, तो यहाँ एक बचेगा, ठीक है। और यहाँ पर क्या बचेगा, एक कार्बन। तो एक कार्बन के लिए यहाँ क्या आया, मेथ आया, है ना, और उसके बाद ए एन आया, उसके बाद अल आया, मेथेनल हो जाएगा। यहाँ पर यदि कार्बन सी एन बराबर इक्वल टू वन ले लेंगे तो एक, एक कार्बन तो हो जाएगा चैन का और एक कार्बन हो जाएगा फंक्शनल ग्रुप का। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, eth plus A N plus al, ethanal. तो इस प्रकार से हम लोग लिखते भी हैं, ठीक है। दूसरी बात है, हम लोग, ए, कुछ और एग्जाम्पल्स को देखेंगे। जैसे मान लिया जाए हम यहाँ पर क्या कह रहे हैं ना कि इस प्रकार से लेते हैं, जैसे सी एच थ्री है, सी एच थ्री है, सी एच है, सी एच थ्री हो गया, उसके बाद सी एच हो गया, सी एच टू हो गया, सी एच थ्री हो गया, उसके बाद ये है। अब इसमें क्या हो जाएगा, ओ एच आ जाएगा, एच आ जाएगा, C H two, C H three हो जाएगा, ठीक है। तो गाइज इसको समझिएगा, एक एग्जाम्पल अल्कोहल पर हम लोग ले रहे हैं, ठीक है, उससे बहुत कुछ समझ में आ जाएगा कैसे हम लोग डिसाइड कर पाएंगे, है ना। तो सबसे पहला जो कह रहा है कि यहाँ से जो आप लोग देख रहे हैं, है ना, ये क्या हो रहा है, सबसे पहले लॉन्गेस्ट चैन को हम लोग सिलेक्ट करेंगे। लॉन्गेस्ट चैन यानी सबसे ज़्यादा कार्बन वाला। तो बताइए यहाँ से ये तो सबसे ज़्यादा कार्बन वाला होगा, यहाँ से हम लोग चलेंगे, ठीक है, यहाँ से चले तो यहाँ पर देख रहे हैं इधर दो कार्बन है, इधर भी दो कार्बन है, लेकिन इधर एक ब्रांच भी आ जा रहा है तो हम लोग इधर ले लेंगे। उसके बाद हम लोग मेन चैन को ये सिलेक्ट कर लिए, ठीक है। अब ये क्या है, ये मेरा फंक्शनल ग्रुप है, ये वाला जो ओ एच देख रहा है ये मेरा क्या है, फंक्शनल ग्रुप है, ठीक है, एफ जी फंक्शनल ग्रुप। और ये मेरा क्या है, ब्रांच है। अब ये जो ब्रांच ऊपर वाला आया वो क्या हो जाएगा, इथाइल हो जाएगा, क्लियर है। ये सी टू एच फाइव के फॉर्म में आता है और ये जो है आपका क्या है, मिथाइल है, क्लियर है, तो मिथाइल हो जाएगा ये। अब बताइए ब्रांच जो है वो क्या है, एक से अधिक टाइप का है ना, तो एक से अधिक टाइप का है तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, अब नोमेनक्लेचर इसका कर, करेंगे तो क्या हो जाएगा, नोमेनक्लेचर करेंगे तो, तो इसमें जो है सबसे पहला सिलेक्ट कर लिए। अब नंबरिंग हम लोग करेंगे तो फंक्शनल ग्रुप मेरा ये है तो इसके अकॉर्डिंग नंबरिंग करेंगे। तो इधर से करेंगे तो वन टू थ्री फोर पे आता है, इधर से करेंगे तो वन टू और क्या हो जाएगा थ्री फोर और फाइव और ये क्या हो जाएगा सिक्स पे आएगा, ठीक है। अब ये क्या हो जाएगा, अब यहाँ पर देखिए स्ट्रक्चर को याद कीजिएगा। सबसे पहले फर्स्ट ऑफ ऑल क्या हो जाएगा, ब्रांच को लिखेंगे। ब्रांच में दो तरह का ब्रांच है, एक इथाइल एक मिथाइल। तो अल्फ़ाबेटिकली कौन सबसे पहले आएगा, इथाइल आएगा, डेफिनेटली इथाइल आएगा। तो इथाइल का पोजीशन क्या है, फोर, तो हम लोग लिख देंगे फोर इथाइल।
कैपिटल लेटर से यूज़ करेंगे, स्टार्ट करेंगे, ठीक है, फोर इथाइल। अब इथाइल एक ही है तो एक ही बार लिखेंगे, ठीक है। अब कह रहा है कि मिथाइल है, ब्रांच अभी भी बच रहा है ना, ब्रांच ये फाइव। अब हमको इसके बाद ये अल्फ़ाबेट है, इसके बाद हमको न्यूमेरिकल लिखना है, तो इसके बीच में क्या लिखेंगे, डैश, ये फाइव लिख देंगे। अब फाइव के बाद फिर हमको क्या लिखना है अल्फ़ाबेट, तो फिर डैश, ये क्या हो जाएगा, मिथाइल हो जाएगा। क्लियर है, मिथाइल हो गया। अब ब्रांच टोटल खत्म हो गया। अब ब्रांच टोटल खत्म हो गया तो हम लोग कहाँ आ जाएंगे, रूट वर्ड पे आएंगे। तो रूट वर्ड किसके अकॉर्डिंग, तो नंबर्स ऑफ कार्बन के अकॉर्डिंग, जो पेरेंट चैन में है, मेन चैन में सिक्स कार्बन है, तो इसके लिए हो जाएगा हेक्स, ठीक है। अब टोटल का टोटल ये देख रहे हैं, carbon to carbon single bond है, तो ये क्या हो जाएगा, हेक्स एन हो जाएगा, हेक्स एन हो जाएगा। और लास्ट में ई हटा देंगे, चूंकि ओ एच लगा हुआ है ना, तो इसके लिए आ जाएगा ओ एच। तो क्या है, इसका भी पोजीशन देना पड़ेगा, फंक्शनल ग्रुप का पोजीशन है ना, तो ये क्या हो जाएगा, थ्री ऑल। ये आपका इसका नोमेनक्लेचर आ गया, ठीक है। तो I hope समझ में आया होगा। ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स होंगे। अब इसमें एक और देख लेते हैं ना, क्या हो जाएगा इसमें एक और देखेंगे एल्डिहाइड में, है ना। तो एल्डिहाइड क्या कह रहा है, जैसे ये एग्जाम्पल हम लोग ले लें, क्या C H, C H three, ठीक है, और सी एच और C H two, C H three, clear, C H, C H three, ठीक है, सी एच टू, अब सी एच टू और सी ओ एच हो जाएगा। हम बताए थे ये already carbon containing functional group है, मतलब पहले से कार्बन जुड़ा रहेगा, मोनोवैलेंट है। तो जब भी ऐड होगा तो कहाँ पे, किनारे में जुड़ेगा, बीच में तो जुड़ने की संभावना है नहीं, बीच में भी जुड़ सकता है, लेकिन यहाँ पर क्या हो जाएगा कि हम बता चुके थे कि जितने भी सारे कार्बन कॉन्टेनिंग फंक्शनल ग्रुप हैं उसको मेन चैन में शामिल होना पड़ेगा, ठीक है। मेन चैन में उसको शामिल करना ही करना है, छोड़ के नहीं चलना है। तो सबसे पहला नंबर ये किनारे में है, तो किनारे में है तो यहाँ से क्या हो जाएगा, हम लोग इसको क्या देख लिए, यहाँ से तो चलेगा, ओह सॉरी, यहाँ पे देख लीजिए ये हो जाए, यहाँ से तो चलेंगे हम लोग। अब यहाँ पर आए, यहाँ पर इधर एक कार्बन और इधर दो कार्बन, तो इधर चले गए। अब यहाँ पर आए, यहाँ से दो तरफ रास्ता, एक इधर एक इधर, इधर दो कार्बन, तो हम लोग इधर चले जाएंगे। तो ये हो जाएगा मेरा पेरेंट चैन, मेन चैन, ठीक है, ये मेन चैन हो जाएगा। बाकी जो बचा ब्रांच बचा, ब्रांच बचा ना, तो ये ब्रांच हो गया और ये ब्रांच हो गया, दोनों का दोनों क्या है, मिथाइल है, दोनों का दोनों क्या है, मिथाइल। अब देखिए, अब ब्रांच ये जो मेन चैन को सिलेक्ट कर लिए, अब हम इसमें क्या देखेंगे, अब इसमें हम लोग देखेंगे क्या, नंबरिंग करेंगे। तो नंबरिंग किसका, तो हम पहले भी बता चुके हैं फंक्शनल ग्रुप का पोजीशन मिनिमाइज होनी चाहिए। तो फंक्शनल ग्रुप, ये फंक्शनल ग्रुप से स्टार्ट ही हुआ है, इधर से चलेंगे तो क्या हो जाएगा 1 2 3 4 5 6 7, और इधर से फर्स्ट नंबर पे तो ये नंबर रख देंगे, क्या 1 रख देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर नंबर रख देंगे 1 2 3 4 5 6 7, ठीक है, ये 7 क्लियर। अब, अब कुछ नहीं करना है, अब क्या कर देना है, नोमेनक्लेचर लिख देना है स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग। तो स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग नोमेनक्लेचर लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, सबसे पहला देखिएगा कहता है ये मिथाइल जो है वो दो जगह पे है, एक 4 पे है दूसरा 5 पे है। तो कहिएगा सर कि अब इसमें होता क्या है, जब दो अलग-अलग जगह पे रहेगा तो, तो कहता है दोनों का पोजीशन देंगे, 4 देंगे और 5 देंगे, लेकिन यहाँ पर मिथाइल लिखेंगे एक बार। अब कहिएगा सर दो जगह है तो एक बार क्यों लिखेंगे, तो उसके लिए हम लोग एक वर्ड यूज करते हैं डाई। डाई, डाई मतलब दो, और डाई मिथाइल, ठीक है। तो एक ही बार में काम चल गया। अब देखिएगा ए डाई मिथाइल, अब क्या है मेन, ये ब्रांच तो है नहीं, अब रूट बर्ड आ जाएगा। रूट बर्ड किसके अकॉर्डिंग, तो कार्बन नंबर 7, ये हो जाएगा हेप्ट, ठीक है। अब टोटल सिंगल बॉन्ड है तो हेप्टेन, और ये क्या हो जाएगा अल। अब फर्स्ट पोजीशन पे रहेगा तो उसका पोजीशन नहीं देंगे तो चलेगा, तो हो जाएगा हेप्टेनल। एक चीज़ और देख लीजिएगा नोट में, नोट में क्या देखिएगा कि यहाँ पर जो है ना, और सबसे पहला ये जो है, मान लिया जाए कहीं पे ब्रांच यदि 1 2 आ जाए तो 2 के लिए यूज़ करते हैं डाई, क्या यूज़ करते हैं डाई, 3 के लिए यूज़ करते हैं ट्राई, और 4 के लिए यूज़ करते हैं टेट्रा, और 5 के लिए यूज़ करते हैं पेंटा। इतना से काम चल जाएगा मेरा, ठीक है। तो ये पेंटा, इसको याद रखिएगा। तो मान लिया जाए एक ही टाइप का 2 या 2 से ज़्यादा ब्रांचेज हो जाएं, है ना, तो उसको, उसका नाम जो लिखेंगे एक ही बार लिखेंगे, लेकिन उसका पोजीशन अलग-अलग प्रोवाइड करेंगे और नाम के पहले हम नंबर के अकॉर्डिंग हम लोग इस वर्ड को यूज़ करेंगे, इस प्रीफिक्स को यूज़ करेंगे, ठीक है। तो ये आई होप एल्डिहाइड और अल्कोहल का जो कॉन्सेप्ट होगा वो क्लियर हो गया होगा, है ना। इतना से ज़्यादा आपको 10th level पे नहीं कुछ है, इससे ज़्यादा ये एनफ है आपके लिए, ठीक है। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, तो देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड, वो क्या है आपका, इधर से तो आ गया कार्बोक्सिलिक एसिड। अब यहाँ पे कार्बोक्सिलिक एसिड आया तो कार्बोक्सिलिक एसिड क्या हो जाएगा, एल्केन। अब इसमें से क्या होगा, ई को हटाएंगे ई को हटाएँगे और क्या लगा देंगे, ओइक एसिड लगाएँगे, है ना, ई के ई को हटा करके ओइक एसिड। अब ये हो जाएगा एल्केनोइक एसिड, जाहिर सी बात है। उसके बाद क्या हो जाएगा, C N H two N plus two. अब यहाँ से एक एच को हटाएँगे, एच हटाएँगे तो क्या हो जाएगा, अब सी डबल ओ एच को ऐड करेंगे तो सी डबल ओ एच हो जाएगा। तो इसका फार्मूला क्या हो जाएगा, इसका फार्मूला होगा C N H two N plus C double O H. अब ये भी carbon containing carbon functional group है, ठीक, ठीक है। तो इसको देखेंगे आगे। अब क्या है इसमें, ये जो हो जाएगा C N H two N plus one C double O H, ठीक है। तो यहाँ पर जितना एन का वैल्यू लेंगे ना उससे एक कार्बन ज़्यादा हो जाएगा। एल्केन और अन है, अन किस लिए, सिंगल बॉन्ड आया है। उसके बाद क्या हो जाएगा, ओइक एसिड, तो एल्केनोइक एसिड। अब देखिएगा ये अन क्यों ले रहे हैं, तो ये जो फार्मूला है ना वो क्या है, सिंग carbon to carbon single bond को रिप्रेजेंट कर रहा है, राइट। तो इसी के कारण हम यहाँ पर अन लिए। यदि मान लिया जाए यहाँ पे एल्कीन का रहता फार्मूला अकॉर्डिंग, एल्कीन से हम लोग एक हाइड्रोजन को निकालते तो यहाँ पर डेफिनेटली ई एन आ जाता है। यदि एल्काइन के फार्मूला से हम लोग एक हाइड्रोजन को निकालते तो यहाँ पर अब बाई एन आ जाता है, ठीक है। सब कुछ है सही है, ठीक है, बस थोड़ा सा क्या करना है, बस समझना है सिस्टमेटिकली, काफ़ी आसान है, ठीक है। अब ये हो जाएगा एल्केनोइक एसिड। अब देखिएगा यहाँ पे क्या है ना, N is equal to zero, क्यों जीरो ले रहा है ना, ऑलरेडी कार्बन के फंक्शनल मतलब फंक्शनल ग्रुप में एक कार्बन ऑलरेडी है, तो हम लोग n is equal to zero ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, सी जीरो, अब ये तो जीरो हो जाएगा, हाइड्रोजन इसमें एक बचेगा और ये हो जाएगा, इसको बोलते हैं क्या, मेथेन प्लस क्या हो जाएगा, ओइक एसिड। मेथे, मेथ, मेथ किसके लिए, एल्क अल वर्ड आया ना, रूट वर्ड, उसके लिए। और उसके बाद क्या हो जाएगा, methanoic acid. N is equal to one लेंगे, n is equal to one two लेंगे। अब n is equal to two लेंगे तो क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका, सॉरी वन है, अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, इथेनोइक एसिड, ठीक है। अब ये हो जाएगा इस तरीके से इथेनोइक एसिड, राइट। तो ये आपका इजी हो जाएगा, ये सिंपल नोमेनक्लेचर है, इससे ज़्यादा कुछ है नहीं, है ना, पूछेगा भी नहीं, ठीक है। अब हम लास्ट में एक एग्जाम्पल देंगे हम उसका, ठीक है। इसी को बोलते हैं फॉर्मिक एसिड, ठीक है, फॉर्मिक एसिड इसी को बोलते हैं, है ना। Methanoic S C double O H होता है फॉर्मिक एसिड, इसका ये कॉमन नेम है, हम पहले भी बता चुके थे कि IUPAC नेम के अलावा एक और नेम भी होता है और वो उसको कॉमन नेम बोलते हैं, तो फॉर्मिक एसिड, और इसको बोलते हैं एसिटिक एसिड, ठीक है। ये काफ़ी फेमस है दोनों, फॉर्मिक और काफ़ी ज़्यादा फेमस एसिटिक एसिड है, तो इसको ध्यान में रखिएगा कि एसिटिक एसिड का एसिटिक एसिड को ही बोलते हैं इथेनोइक एसिड, और इथेनोइक एसिड को ही बोलते हैं एसिटिक एसिड। फॉर्मिक एसिड को ही बोलते हैं मेथेनोइक एसिड, और फॉर्मिक एसिड को ही मेथेनोइक एसिड को ही बोलते हैं फॉर्मिक एसिड। क्लियर। चलिए उसके बाद आगे, अब ये जो है हैलोजन, हैलोजन आया है, तो हैलोजन जो आया है ना वो क्या आया है देखिएगा, हैलोजन में एल्केन है, अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, हैलो एल्केन। हम बताए थे उस समय कि ये प्रीवियस वीडियो में बता चुके होंगे कि हैलोजन का जो भी आएगा सफिक्स नहीं आएगा, प्रीफिक्स यूज होता है ज़्यादातर। हालांकि सफिक्स भी यूज़ कर सकते हैं लेकिन प्रीफिक्स यूज़ करेंगे, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, एच हाइड्रोजन एच हटेगा और एक्स आएगा, एक्स के जगह पे हम लोग क्या दे देंगे, C N H two N plus X हो जाएगा। अब यहाँ पर जो है ना वो क्या है, halo plus alk plus A N E, ठीक है। ए एन ई किसके कारण, carbon to carbon single bond, चूंकि यहाँ पर क्या है C N H two N plus two, ठीक है। यदि मान लिया जाए C N H two N रहता, उसमें से हाइड्रोजन को रिमूव करते तो यहाँ ई एन ई आता, और यहाँ पर C N H two N minus two होता और उससे हाइड्रोजन को रिलीज करते तो वहां पर आता बाई एन ई। तो इसके ये किसके अकॉर्डिंग, उसके अकॉर्डिंग, क्लियर। तो यहाँ पर हो जाएगा हैलो एल्केन। अब यहाँ पर जो है ना एन इज इक्वल टू वन, तो C N H two N plus one plus ये क्या हो जाएगा इंटू एक्स, ये है। अब इसका जो फॉर्मूला आ जाएगा halo meth plus A N E, halomethane. Halo किस लिए, तो एक्स के लिए, मेथ किस लिए, तो कार्बन एक है उसके लिए, ए एन ई किसके लिए, तो इस फार्मूला से ये बन रहा है ना, तो ये क्या हो रहा है उसके लिए। अब यहाँ पर हो जाएगा हैलोमेथेन। अब हैलो की जगह पे एक्स के जगह पे क्या क्या रखेंगे हम लोग वो देखेंगे आगे। तो n is equal to two, अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये C two H two into two plus one into X, ठीक है। तो ये हो जाएगा C two H five X, clear. तो ये दो कार्बन, तो हैलो, हैलो किसके लिए, एक्स के लिए, एथ किसके लिए, दो कार्बन के लिए, एन किसके लिए, तो उसमें carbon to carbon single bond, ठीक है। तो हैलो इथेन। अब देखेंगे इसमें एक और क्या देखते हैं सबसे इंपॉर्टेंट, हाँ तो देखिएगा इसमें क्या कह रहा है ना गाइस, क्या कि ये x बराबर जो है ना वो ये सभी लेंगे, ठीक है। अब ये x बराबर जो है वो सारा का सारा लेंगे, ये क्या हो जाएगा, देखिए इसमें कह रहा है x बराबर ये क्या हो जाएगा, देखिएगा ये जो है ना वो क्या है, ये फ्लोरीन क्लोरीन ब्रोमीन आयोडीन, ये x is equal to लिया गया, ठीक है। अब इसका जब ये क्या लेंगे ना, इसका x जब लेंगे ना तो ये क्या हो जाएगा, हैलो होता है, और इसका सफिक्स होता है हैलाइड, क्या होता है, हैलाइड, ठीक है। तो यहाँ पर ये हो जाएगा। अब देखिए फ्लोरीन लिए तो फ्लोरो हो गया, हैलाइड फ्लोराइड हो गया, ये क्लोरीन लिए क्लोराइड क्लोरो हो गया, हैलाइड क्लोराइड हो गया, ठीक है। ये ब्रोमो और ब्रोमाइड और ये आयोडो और आयोडाइड, ठीक है। तो यहाँ पर यदि यह हैलो यूज़ किए हैं ना यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पर ये हैलो यूज़ किए हैं यहाँ से, क्लियर है? तो ये हेलो हेलो की जगह पे जैसा आएगा हेलोजन उसी के अकॉर्डिंग इसका नाम होगा, ठीक है। तो ये तो मेरे ख्याल से काफ़ी ज़्यादा आसान है। अब इसका एक एग्जाम्पल देख लेते हैं, क्या देख लेते हैं यहाँ पे, है ना। तो ये क्या कह रहा है, सॉरी, आ, ये एग्जाम्पल हम लोग देखेंगे क्या हो जाएगा, सॉरी, ओहो माय गॉड, ये हो गया। हम्म, चलिए ये तो देख लेते हैं। अब यहाँ से ये जो है आपका पूरा का पूरा आ गया, ठीक है। अब इसमें लेके चलेंगे हम लोग एक एग्जाम्पल को देख लेंगे, इथेनोइक एसिड का एग्जाम्पल जो होगा, ठीक है। तो अब इसमें देखिएगा सबसे पहला ये, हम्म, कहाँ गया, गलती से हो गया था, ठीक है। अब ये जो है ना इस तरीके का, अब मान लिया जाए हम लोग एक एग्जाम्पल लेते हैं C H three, C H, C H three, C, C H three, C H three हो जाएगा। अब हो जाएगा सी एच टू, ठीक है, C, C H two, C H three, ठीक है, उसके बाद C H, C H two, C, C H two और सी डबल ओ एच हो जाएगा। क्लियर है? ये कंपाउंड मैंने ले लिया। अब ये कंपाउंड ले लिया तो क्या हो जाएगा देखिएगा, सबसे पहला क्या कह रहा है, मेन चैन को चुनेंगे। ये तो कार्बन कंटेनिंग फंक्शनल ग्रुप है तो इसका तो आएगा ही आएगा। यहाँ के बाद इधर तीन कार्बन, इधर दो कार्बन, सामने चले जाएँगे आंख मूंद करके, इधर तीनों एक एक कार्बन है, तीनों साइड, किसी भी साइड चले जाएंगे, नहीं तो किसी भी साइड चले जाएंगे, हम सीधा ही ले लेते हैं, नहीं। अब ये हो जाएगा ये मेन चेन। अब मेन चेन नंबरिंग करेंगे तो नंबरिंग में क्या हो जाएगा, मेन चेन में तो शामिल होना चाहिए कौन, फंक्शनल ग्रुप, और नंबरिंग भी उसका कम होनी चाहिए, तो यहीं से स्टार्ट कर देते हैं, one two three four five six और क्या हो जाएगा सेवन। अब यहाँ से जो देखेंगे ना वो क्या होगा कि ये आपका हो जाएगा इथाइल, क्या हो जाएगा इथाइल, ठीक है, और ये आपका हो जाएगा मिथाइल, क्या होगा मिथाइल। क्लियर है? अब ये भी क्या है, मिथाइल ही है, क्या है, मिथाइल है, ठीक है। तो ये जो मिथाइल है ना, अब क्या देखेंगे, नोमेनक्लेचर करते हैं। नोमेनक्लेचर क्या हो जाएगा, सबसे पहले ब्रांच नेम है ना, अकॉर्डिंग ब्रांच नेम क्या हो जाएगा, अकॉर्डिंग अल्फाबेट विथ पोजीशन। तो कहता है ब्रांच नेम सबसे पहला इथाइल के पहले मिथाइल, एबीसीडी में पहले ई के पहले एम, तो पहले ई, तो ई का पोजीशन क्या है फोर, तो लिख देंगे फोर इथाइल, बड़ा प्रेम से।
उसके बाद मिथाइल दो दो जगह है, सिक्स पे है और नहीं मिथाइल तो दोनों एक ही पोजीशन में है ना, सिक्स पे ऊपर भी है नीचे भी है, तो हम पोजीशन जो देंगे ना वो दो ज-, दो दो देंगे। ये हो जाएगा डाईमिथाइल, सॉरी ये क्या हो जाएगा डाईमिथाइल, है ना, दो है तो डाईमिथाइल हो गया, पाँच रहता पेंटा, चार रहता टेट्रा, है ना, तीन रहता ट्राई, ठीक है, क्लियर। अब ये डाईमिथाइल हो गया, ब्रांच मेरा खत्म हो गया, स्वाहा, क्लियर, ब्रांच खत्म। अब हम लोग आएंगे रूट वर्ड पे। रूट वर्ड किसके अकॉर्डिंग, तो नंबर्स ऑफ कार्बन के अकॉर्डिंग। नंबर्स ऑफ कार्बन कितना, सात, तो ये हो जाएगा हेप्ट, क्या हेप्ट। और टोटल का टोटल सिंगल बॉन्ड, तो टोटल का टोटल सिंगल बॉन्ड होगा, तो यहाँ पर आ जाएगा क्या, ये मिथाइल यहाँ से हटा देते हैं, ये हो जाएगा हेप्ट, हेप्ट ए एन और oic acid, heptanoic acid, clear है। तो ये आपका इस प्रकार से बहुत सारे नोमेनक्लेचर आप कर सकते हो, ठीक है, करके देखना, जहां भी मिलेगा, नहीं बनेगा आप मेरे को भेजना, हम बता दूंगा। क्लियर, समझ में आई बात? नहीं <laughs> समझ में भी नहीं है। चलिए ठीक है, आगे नेक्स्ट बढ़ते हैं। आगे, आगे का जो देखेंगे वो क्या है, आ, वो क्या है आपका नेक्स्ट स्लाइड में, चलिए देखिए बढ़ते हैं तो आ जाता है कीटोन। कीटोन की बारी है, हाँ आजा बाबू कीटोन, कीटोन एल्केन सेम वही, मतलब एक बार जो देख लिए ना वो बार बार वही आ रहा है। मतलब मेरे ख्याल से ये स्लाइड देखते देखते क्या हो जाएगा, याद हो जाएगा, याद करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ से क्या हो जाएगा आपका एल्केन, ई हटा देंगे, ओ एन ही लगा देंगे, सफिक्स मैं पहले भी बता चुका हूँ, ठीक है, तो वहाँ से क्लियर हो गया होगा। अब ये क्या हो जाएगा, यहाँ पे एल्केनॉन, एल्केनॉन ई को हटाएंगे, एल्केनॉन बन जाएगा। और यहाँ से C N H two N plus two, किसका, सेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन, मतलब carbon to carbon single bond को रिप्रेजेंट कर रहा है। और इसमें से एक एच को हटा करके हम लोग सी ओ को डाल देते हैं। अब सी ओ डाल देते हैं, सी ओ मतलब सर्किल ऑफिसर नहीं, है ना, वो उस सी ओ को वहीं पे रहने दीजिए, ब्लॉक में ही रहने दीजिएगा। यहाँ पर सी ओ डाल देंगे। अब क्या हो जाएगा, C N H two N plus one और सी ओ। अब यहाँ पर थोड़ा सा जो है ना वो मेरे को गड़बड़ लग रहा है, तो देखिएगा अब कह रहा है ना कि यहाँ पर C N H two N plus one और alkene plus N plus one, और ये क्या हो जाएगा, N is equal to alkanon हो जाएगा। और एन इज इक्वल टू ले लेंगे हम लोग क्या, N is equal to two. At least देखिए इसमें दो कार्बन हम क्यों लिए हैं, सबसे जीरो क्यों नहीं लिए, ये भी तो कार्बन कॉन्टेनिंग है। सवाल ये उठ, ये एराइज हो सकता है, ठीक है, कि सर वो पहले जो कार्बन कॉन्टेनिंग था ना उसमें आप कार्बन जीरो भी ले सकते थे, इसमें कार्बन जीरो नहीं ले सकते थे। कारण बेटा क्या है, कि ये जो है ना वो वैसा फंक्शनल ग्रुप है कार्बन कॉन्टेनिंग बायवैलेंट है, यानी दो तरफ से ये जुड़ सकता है। तो ये जब भी रहेगा बीच में रहेगा, इसके दोनों साइड कम से कम एक एक कार्बन आनी चाहिए, ठीक है। यदि हम जीरो कर देंगे तो ये बनेगा ही नहीं, ये कंपाउंड बीच में आएगा, मतलब कीटोन होगा ही नहीं, ठीक है। तो इसके लिए दो कार्बन आनी, आना चाहिए, मिनिमम दो कार्बन आएगा अगल बगल, ठीक है। तो मिनिमम दो कार्बन, तो हम लोग n is equal to two ले लिए, क्लियर है। अब ये क्या हो जाएगा, C N H two N plus ये। अब इसमें जो देखेंगे ना क्या है ना कि इसमें थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है, गड़बड़ तो है, हम लोग देखेंगे गड़बड़ कैसे है वो देखेंगे। प्रोपेनॉन, अब उसको लास्ट में हम लोग देख लेते हैं, इस प्रकार से हम लोग देखेंगे, फार्मूला में थोड़ा गड़बड़ है वो देखेंगे। ब्यूटेनॉन हो जाएगा, चार कार्बन आएगा तो ब्यूट, चार कार्बन के लिए ब्यूट आ जाएगा, तीन एक चार आ गया, आ गया ना। अब यहाँ पर ब्यूटेनॉन हो जाएगा। अब उस प्रकार से एमीन है, है ना, एमीन के लिए एल प्लस माइनस ई, अब तो आप लोग को याद हो गया होगा, प्लस एमाइन, क्लियर है। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, alkanamine, C N H two N, अब प्लस वन माइनस ई क्या हो जाएगा, प्लस एन एच टू, ठीक है, plus minus H plus N H two. अब यहाँ पर हो जाएगा C N H two N N H two. अब यहाँ से हो जाएगा C N H two N plus one N H two, इसका फॉर्मूला और alkanamine L plus N A N plus amine, alkanamine, ठीक है। अब यहाँ से क्या हो जाएगा, इस तरीके से देखेंगे तो ये हो जाएगा मेथेनामाइन, है ना, मेथेनामाइन, और ये होगा आपका नीचे जो है वो क्या हो जाएगा, प्रोपेनामाइन, ठीक है, सॉरी इथेनामाइन, मेथेनामाइन और इथेनामाइन। देखिएगा यहाँ से क्या है ना कि अब इसको थोड़ा सा आ, विराम देते हैं, यहाँ से क्या हो जाएगा देखिएगा, इसको गड़बड़ कहाँ हुआ है वो देखिएगा, गड़बड़ जो हुआ है, गड़बड़ घोटाला कैसे हो, हो गया। ये जो C N H two N है ना वो क्या हो जाएगा ना, यहाँ पे जो है वो जो होगा वो क्या हो जाएगा, C N N, C N H two N plus two, इसमें से एच माइनस नहीं होगा, यहाँ सही है, ठीक है। ये टू हो जाएगा, यहाँ पे ये टू हो जाएगा, सी ओ होगा, ठीक है, जब भी होगा तो, और ये सी ओ हो जाएगा, क्लियर। अब जा कर के देखिए यहाँ टू कर दीजिए, यहाँ टू कर दीजिए, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा सी टू। अब देखिएगा यहाँ पर तीन दूनी छः दो आठ है ना, अब ये क्या हो जाएगा यहाँ पर सी टू, ये plus one into two three, तो ये होगा इस तरीके से हो जाएगा पाँच तीन आठ, तो ब्यूटेनॉन हो जाएगा, ठीक है। तो ये फार्मूला लिख लीजिएगा, ठीक है, C N H two N plus two हो जाएगा। यहाँ से इसको यदि करें तो इसको मिटा देते हैं, ठीक है।
C N H two N plus two, clear है। तो ये हो जाएगा, इसको सिंपली लिख करके इसको टू किया जाए, C N H two N plus two, propanone, alkanone, ठीक है, ये सब हो गया। एमाइन जो है वो एन एच टू, इसमें एच निकलेगा, ठीक है, तो एल्केनामाइन, मेथेनामाइन, ठीक है, इस प्रकार से। अब इसका एक एग्जाम्पल देख लेते हैं ना, एक एक एग्जाम्पल देख लें चलेगा, ठीक है। अब देखिएगा यहाँ से क्या है कि सिंपली हम लोग जो है ले रहे हैं, वो क्या ले रहे हैं, देखिए कह रहे हैं यहाँ से ले लेंगे, जैसे मान लिया जाए C S three, C H three, अब सी है, अब ये क्या हो जाएगा, सी एच थ्री हो जाएगा, और क्या हो जाएगा, C H two C H three हो जाएगा, क्लियर है। अब यहाँ पे सी एच टू हो जाएगा, C double bond C H two हो गया, C H two C H three हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ से C H two C H three हो जाएगा, क्लियर है। ये मेरा कंपाउंड है, कीटोन है, है ना। कीटोन कहाँ पे है देख लीजिए, कीटोन आपका यहाँ रहा, ये रहा कीटोन, ठीक है, क्लियर। अब जो है ये इसमें कहना, कह रहा है ना कि क्या हो जाएगा कि यहाँ पर ये जो है वो आपका क्या है, अब ब्रांच देखिएगा कैसे ये होगा, ठीक है। तो देखिएगा सबसे पहला जो कह रहा है, क्या कह रहा है कि इसमें सिलेक्ट करेंगे मेन चेन को, तो यहाँ के बाद इधर दो कार्बन, इधर दो कार्बन, कोई एक को सिलेक्ट कर लीजिए। अब यहाँ के बाद आइएगा तो इधर एक कार्बन, इधर एक कार्बन, इधर दो कार्बन, इधर चले जाइए, क्लियर है। ये आपका हो गया मेन चैन, क्लियर। अब ये हो गया इथाइल, ये हो जाएगा इथाइल, क्लियर है, इथाइल हो गया। अब ये दोनों हो जाएगा मिथाइल, ये दोनों हो जाएगा मिथाइल, क्लियर। तो ये मिथाइल। अब बताइए यहाँ पे, अब आप लोग लिख सकते हैं, नोमेनक्लेचर कर सकते हैं क्या, जैसे देखिएगा क्या नोमेनक्लेचर करेंगे हम लोग, है ना। तो वो क्या हो जाएगा, यहाँ से सबसे पहला आ जाएगा किसका नाम, ये। अब नंबरिंग तो करना भूल गए, सॉरी नंबरिंग करना भूल गए। तो यहाँ पर नंबरिंग कैसे करेंगे देख लीजिएगा, नंबरिंग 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 कैसे करेंगे। तो यहाँ पर इधर से देखिए one two three four five पे आ जाएगा, यहाँ पे वन टू थ्री फोर पे आएगा, फाइव सिक्स सेवन एट, करते करते ये हैबिट हो जाएगा। आप देखते के साथ बता सकते हैं कि कहाँ से किधर से नंबरिंग होगा। तो क्या लिखा है यहाँ पे, अब देखिएगा यहाँ से क्या लिखना है। तो नंबरिंग तो कर दिए, अब हम लोग को आ जाएगा पोजिशन, ये ब्रांच का नाम, तो क्या हो जाएगा थ्री इथाइल, थ्री इथाइल। उसके बाद क्या हो जाएगा, सिक्स सिक्स दो, सिक्स पे ही दो क्या है, di methyl, six six di methyl हो गया। अब यहाँ से क्या है, कितने का चैन है, अब रूट बर्ड पूरा ब्रांच खत्म। अब रूट बर्ड पे आ जाते हैं। रूट बर्ड कितना, तो आठ ऑक्ट हो जाएगा, है ना। ऑक्ट होने के बाद क्या हो जाएगा, उसके बाद और क्या है, ऑक्ट हो जाएगा और ए एन हो जाएगा, ऑक्टे, और ऑक्टेन हो गया। और कितना पर है, four one, octa, octane four one, octanone, ठीक है। ये इसका नोमेनक्लेचर हो गया, क्लियर है। अब यहाँ से जो देखेंगे एक, एक, एक एग्जाम्पल और देखते हैं, नहीं वो क्या हो जाएगा, देखिए कहता है यहाँ पे C H three, C H three और सी एच टू, ये एन एच टू हो जाएगा, क्लियर, और ये सी एच थ्री हो जाएगा। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, सी एच टू, ठीक है, C, C H two, C H three हो जाएगा। अब यहाँ पर C H two, C H three हो जाएगा। अब यहाँ पे C H two, C H two, C H three हो जाएगा। अब आप बता सकते हैं, इसका नोमेनक्लेचर लिख सकते हैं। सबसे पहले ये क्या हो जाएगा, मेन चैन में तो ये सिलेक्शन होगा ही, ठीक है, ये वाला। उसके बाद आगे आएंगे, दोनों में से कोई एक को ले लेंगे, ये क्या हो जाएगा, अब ये हो गया ब्रांच, क्लियर है। अब ये ब्रांच हो गया तो क्या हो जाएगा, देखो अब यहाँ पर नंबरिंग किधर से करेंगे, तो जाहिर सी बात है इधर से one two three four five six seven, clear है। अब जब ये सेवन हो जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ पे देखिए सबसे पहले किसका नाम, इसका नाम आएगा, ये दोनों का नाम आएगा इथाइल। तो क्या है, क्या है जी, four four di ethyl, four four di ethyl. तो यहाँ पर देखिएगा ये हो जाएगा फोर फोर डाई इथाइल। उसके बाद क्या हो जाएगा, थ्री, सॉरी ये क्या हो जाएगा, टू मिथाइल, टू मिथाइल, ठीक है। उसके बाद क्या आ जाएगा, कितने का चैन है, तो सेवन का, हेप्ट, हेप्ट क्या हो जाएगा, हेप्ट, और टोटल सिंगल बॉन्ड है हेप्टे, और क्या हो जाएगा, two amine, heptane two amine, मतलब दो नंबर पे क्या है, एमाइन ग्रुप है, क्लियर है। तो इस तरीके से बहुत सारे एग्जाम्पल्स ऐसे किए जा सकते हैं, ठीक है। तो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगा ये वीडियो आप लोग के लिए, खासकर, अ, टेंथ और जो म-, मतलब इलेवन ट्वेल्व में भी जो बच्चे पढ़ रहे हैं, है ना, उनके लिए बहुत ज़्यादा बेसिक समझने के लिए, बेसिक सीखने के लिए, नोमेनक्लेचर सीखने के लिए ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। यहाँ से आप नोमेनक्लेचर सीख सकते हैं, जैसे बचपन में ए बी सी डी सीखते हैं ना, तो वैसे यहाँ से सीख सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से अभी ये ख़त्म हो गया। अब हम इसके बाद चलेंगे होमोलोगस सीरीज़ भी देखेंगे और, और भी कुछ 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 देखेंगे। हाँ, एक बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर्स, ये बार बार C S three C S two लिखना बड़ा मेहनत लगता है, तो इसके लिए हम एक बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर देखेंगे, ठीक है। उसके बाद लुईस डॉट स्ट्रक्चर देखेंगे, उसके बाद होमोलोगस सीरीज़ देखेंगे, बहुत सारे वगैरह वगैरह, आइसोमेरिज्म फिर आएगा। तो अभी बहुत कुछ बाकी है, ठीक है। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में। तो अभी छठ पूजा का माहौल है, सब लोग छुट्टी पे घर गए हुए हैं, ठीक है। तो मेरे तरफ से इस छठ पूजा के शुभ अवसर पर आप सभी लोगों को हार्दिक अभिनंदन है। और हम भगवान भास्कर और छठी मैया से प्रार्थना करेंगे आप और आपके परिवार हमेशा सुखी संपन्न रहे और उनकी कृपा आप पर हमेशा बनी रहे, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए कॉन्सेप्ट के साथ, नए एनर्जी के साथ। बने रहिएगा हमारे यूट्यूब चैनल से, और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you, धन्यवाद।